प्रदेश में मौसम ने करवट बदल ली है, सभी जगा हाड कपा देने वाली थंड पढ़ रही है। लोग सर्दियों से बचने के लिए अलाफ का सहारा ले रहे हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पास थंड से बचने के लिए परियाफ साधन उपलब्द नहीं। ऐसे में चमपावत पुलीस ने गरीवों को रजाई बाठ कर मानफता के मिसाल पेश की। एसपी धिरेंद्र गुंजियाल ने एक मानसिक रूप से बिमार वेक्ती को पुलीस के मदद से हायर सेंटर भीजने की वेवस्था की। इतना ही नहीं एसपी धिरेंद्र ने आठ साल की नेतरहिन बालिका के सिक्षा का वेड़ा भी उठाया। महीं अपनी जमेदारी कम होते दे एक लड़की के पिता भी काफी खुश नज़र आए। इस कारिक्रम के बारे में बताते वे एसपी धिरेंद्र गुजियाल ने बताया कि जो लोग जिला मुख्याले से दूर रहते हैं। वो लोग अपनी परिशानी लेकर मुख्याले तक नहीं आ सकते। इसलिए हमने कम्यूनिटी पुलीस के साथ मिलकर ऐसे लोगों का पता लगाया जिन ही समस्या हो और वो किन ही कारणों से मुख्याले नहीं आ सकते। तकि हम लोग खुद वहाँ जाकर उनके परिशानी हल करे। है हम लोगों ने कुछुनको एकशे ख nice करने के लिए लिए रजाईयां को प्लॉप्त करना हĩी है और जो भी उनकी दिक्कते हैं ऑसे हम अउगत हुई है और जो हम समाज करने भाग से भी हैं दिक्क्ते आए। कहते हैं मानफता से बड़ा कोई धर्म नहीं होता असहायों की सहायता से बड़ी कोई पूजा नहीं होती इस कहावत को चरितार्थ कर रही है चमपावत पुलीस और वो गरीब लोग भी पुलीस की इस दर्या दिली के खूब सरहना कर रही है पंजाब केसरी टीवी के लिए चमपावत सहरीश पांडे की रिपोर्ट